नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूटुब चैनल पर दोस्तों आज हम लोग साइंस सेक्षिन में सब्सक्राइब सब्सक्राइब बात करेंगे चलिए शुरू करते हैं को Eleq षदि इसे फैनोमेना इन विच एलेक्टरक्रोंट फ्लो रोगेटम offered z省 अलेक्टिर् स्वा मत्रीड करता है तो हम लोग सब्सक्राइब इस सब्सक्राइब of energy which can be converted into other form of energy electricity can be converted into sound energy heat energy mechanical energy etc. तो दोस्तों electric energy को हम लोग दूसरी forms में convert कर सकते हैं easily तो sound energy में heat energy में mechanical energy में यह दूसरी तरह की energy हो में हम लोग इसको आसानी से convert कर सकते हैं electric current we know that flowing water in rivers have water current similarly when a electrical conductor is connected to electric source electrons started flowing through it this flow of electrons is called electric current जैसा कि बहते हुए पानी में water current रहता है उसी प्रकार से जब किसी electrical circuit को हम लोग बिजली के source से connect करते हैं उसमें electric current flow होना शुरू हो जाता है तो यह electric current है इसमें electrons का flow होता है इसके अंदर electric current is expressed by amount of charge flowing through a electric conductor in unit time तो unit time में 21 समय में जितना electrical charge उसमें से flow करता है वो हमारा electric current है और we can say that it is rate of flow of electric charge किस तर से flow कर रहा है उसको भी हम लोग electric current कह सकते हैं इन अर्लियर डेस पुराने समय में flow of electron was not known तो एलेक्रों का जो फ्लोव हो में पता ही नहीं था हैंस इस वास consider that positive charge is flowing through it तो हम यह मान के चलते थे थे कि positive charge उसमें से flow कर रहा है और डेक्षन फ्लोव फ्लोव पॉर्जिटिफ चार्ज बस फ्लोव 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 लेक्रों और तो जो पॉजिटिव चार्ज लोग करता था हम लोग एलेक्टिक करेंट मांते थे बट इनक्रिक circuit में direction of flow of electric current is considered opposite to direction of flow of electrons तो हम लोग यह मान के चलते हैं कि electrons का जो flow रहता है उसकी opposite direction में जो है हमारा electric current flow करता है अब electric current की unit के बारे में बात करते है the unit of electric current is Mp. named after french scientist andre marie Mp. andre marie Mp. के नाम पर एलेक्रिकरन्ट का जो यूनिट है उसको एंपयर हम लोग कहते हैं ऑन एंपयर इस एकवल टू फ्लोज्वान कूलम चार्ज पर सेकिन तो हम यह कह सकते हैं कि वन एंपयर जो है अगर एक कूलम का चार्ज म में फ्लोव करता है तो वो वन एंपर कहलाता है वन एंपर मींस 6.24 इंट्व एट नंबर ओफ लेक्ट्रोंस पास्थ रूवे इन पॉइंट इन पॉइंट इन फिसी पॉइंट से अगर एक सेकेंड के अंदर चेशन दो चार गुना दस की घात अठारा इतने एलेक्ट्रोंस अगर फ्लोव करते हैं तो मुल्य का सकते हैं कि वन एम्पर कर गया इसके अंदर तो वन एंपर इसकल टू वन कूलम पर है को छोटी उनिटी भी रह सकते हैं हुलोगच तो एलेक्ट्री करमट होता है जिसके यूनिट मिटर है उसको लिए के इस्तेमाल लोग Scroll करते हैं और दोस्तों तो एमिटर को हमेशा सेर्केट में सिरीज में कनेक्ट किया जाता है ताकि जो सब्सक्राइब जो फ्लोव है वह उससे मेजर कर सकें दूस्तों नुमर के सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर देखते हैं एलेक्ट्रिक करेंट ऑफ पॉइंट फॉर एंपियर इस ड्रॉन बाई एलेडी सर्केट फॉर फाइव मिनट्स तो पांस मिनट्स में के लिए देश्मल चार एंपियर का जांसे फ्लोग कर रहा है एलेडी सर्केट वहां से किनेट किया गया है तो हमें शोल हब अत्युद देश thriller स बताना है अगई जैर्ट्र फॉर एंपियर है टाइम फाइड मिनट का है इस अगा थर्टी सेकेंग तो थ्रिहन चार्ज इस गैल तो एलिन टो इन्ट टी थो एंट्ई क्य चचबलम के बरह बड़ा कि बढा गया तो एक कुछ नोट साल करके देखते हैं voltage is balancing force exists between two points that have deficiency and excess of electrons तो voltage के बार हैं बात करने हैं तो voltage is balancing force exists between two points that have deficiency and excess of electrons potential difference it is the difference in electrical pressure measured across two points in a circuit to electric circuit में दो points के बीच में जैदी कि एलेक्रील प्रेशर का जो डिफ्रेंस मेंजर करना हो तो उसको प्रेशनल डिफ्रेंस करते हैं हम इसको दूसरे तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं the electric pressure difference between two points in an electric circuit carrying current as the work done to move unit charge from one point to other तो एक प्रेंट से दूसरे प्रेंट के बीच में जितना कारे करने में जितना एलेक्रिक चार्ज फ्लो कर रहा है उसको भी हम लोग प्रेंटेशनल डिफ्रेंस से कह सकते हैं इस मेज़िए इंवॉल्ट तो इसको भूल्ट में मेज़िए करते हैं और इटेलियन सेंटिस्ट अलेज़ेंड्रो वॉल्ट के नाम पर इसका नाम करन किया गया है तो potential difference between two points is equal to work done divided by charge तो वर्गटण divided by charge जो हमारा पोटेशनल रिफ्रेंस है वेन वन जूल वर्क इस दन तो मूव चार्ज ओवन कूलम फ्रॉम वन पॉइंट टू अधर ऐसा कह सकते हैं वन वोल्ट इगल टू वन जूल पर कूलम इट इस मेज़र वाइन इंस्ट्रूमेंट काल वोट मिटर तो वोल्ट मेटर से मेजर करते है है तो वोल्ट मेटर करते हैं पर्टेशन डिफ्रेंस करते हैं तो इसको फम्लोग परलं मेकनेट करते हैं अगे हम एक सरकिट भी पिर नकुदर करते हैं दोस तो पर्लेल में किनेट किया जाता है अक्रॉस पॉइंट बिटुमिन विच दपरेशन दिफ्रेंस इस तो बी मेजर जहां पर परेशन डिफ्रेंस मेजर करना हो महापरम लोग लोग सको प्रेल में करते हैं तो सब्सक्राइब करके देखते हैं तो वी हमारा 6 वोल्ट दिया गया है और क्यूफ दिया गया है तो हम लोग कह सकते हैं कि वर्ट इसकल टू अठ्राइब के बराबर आ गया इलेक्रमोटिफ फोर्स इडिफ्रेंस अने अलेक्रिकल प्रेशर और प्रेशन मेजर अक्रोज अटर्मिनल सब्सोर्स आफ सोर्स अफ वन सर्कृट इस ओपन एड़ एड़ टाइम एफ एग्जिस इन सर्कृट बट वी केन नौट मिजर प्रेशनल डिफ्रेंस अक्रोज अने लौट विकॉस करेंट इस नौट फ्लोईंग तुरू दरू तुम लोग कह सकते हैं कि जब हमारे सर्कृट ओपन रहता है तो एम त कर सकते हैं क्योंकि वहां से अब करेंट फ्लो होना शुरू हो गया वोल्ट इट इस मेजरिंग उनिट ऑफ वोल्टेच पर्टेशनल डिफ्रेंस एंड एलेक्ट्रमोटी फोर्स दोस्तों वोल्ट जो है वह एक यूनिट है जिसमें हम लोग वोल्टेज को मेजर कर सकते हैं जो पॉस्टैनल डिफ्रेंस और सकते हैं एलेक्ट्रमोटी फॉर्स को मेजर कर सकते हैं रिज्स्तेंस इद अफ्रपर्टी अफ मेट्रीयल बाइब कर विच एट रिजिस यह ऑब्स्टेक्ट देफ्लो ऑफ करन्ट थूँट इट इस मेजर्ड इन ओम तो रिजिस्टेंस ज यहां पर यह हमारा रेजिस्टेंस और उसके पैरलल में हम लोगों ने वोल्ट मेंने किया यहां पर और यहां पर यह एक बैटरी दिखाई गई यहां पर तो जो करेंट का फ्लो है वो इस डारेक्शन में दिखाया गया है कि दोस्तों इस प्रकार की वीडियो से हम लोग लाते रहते हैं और आगे भी लाते रहेंगे यदि आप हमारी चैनल पर नहीं है तो हमारी चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और बैल एकन उज़रू प कॉंसेप्ट्स ऑफ लेक्टिसिट के बाएं बारत की धन्यवाद